Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता, उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और MONSOON सीज़न का अच्छे से मज़ा ले रहे होंगे। हर सीज़न के कुछ फ़ायदे कुछ नुकसान होते हैं, बट कुछ कुछ जो प्रॉब्लम आती हैं MONSOON में, उसके मैंने काफ़ी सारे सोल्यूशन आपको लास्ट वीडियो में भी शेयर किए, जिसको आपने काफ़ी पसंद किया। तो आज एक दूसरा वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, पार्ट टू, जिसमें मैं कुछ और टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और उम्मीद करती हूँ ये आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। किचन में बर्तन रखने के लिए जनरली हम डिश ड्राइंग मैट का यूज़ करते हैं या बकेट का यूज़ करते हैं, बट डिश ड्राइंग मैट भी बरसात के सीज़न में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर एब्जॉर्ब करती है, तो वो सेफ़ नहीं होती। तो मैंने उसको हटाकर यहाँ पर एक टोकरी इस तरह से यूज़ की है और उसके नीचे इस तरह की ट्रे रखी है, बट इसमें भी पानी काफ़ी इकट्ठा हो रहा था और मैंने आपको अमेज़ॉन हॉल में अपने दिखाया था इस तरह की एक डिश ड्राइंग ट्रे जिसमें ड्रेनेज का सिस्टम है। यहाँ पे ये थोड़ा सा स्लांट है तो उससे सारा पानी नीचे चला जाता है। तो उसको जस्ट मैं यहाँ पर आपको ट्राई करके दिखा रही हूँ कि कितना भी पानी ऊपर से आएगा ना तो वो नीचे चला जाएगा। अभी तो उसके ऊपर कुछ रखा नहीं है तो आपको यहाँ पे पानी के ड्रॉपलेट्स दिख रही हैं, बट इसका डिज़ाइन इस तरह से बनाया गया है कि ऊपर जब आप वेट रखेंगे, बर्तन जब टोकरी में आएंगे तो वो खुद ब खुद उसको हल्का सा प्रेशर करेंगे और ये स्लोप आ जाएगा इसमें, तो जितना भी पानी है वो सारा ड्रेन आउट हो जाएगा। तो अभी मैं काफ़ी दिनों से इसे यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है, क्योंकि मैंने ये रैंडम पिक किया था, मुझे नहीं लग रहा था कि इतना इफेक्टिव होगा, बट MONSOON सीज़न में ये मेरा बहुत अच्छे से काम कर रहा है। तो इसे आप ऑप्ट कर सकते हैं अगर आप अपने बर्तनों को ड्राई रखना चाहते हैं। जहाँ पर भी मॉइस्चर होता है, कीड़े मकोड़े आना शुरू हो जाते हैं, तो उनको प्रिवेंट करने के लिए नेफ्थलीन बॉल आप घर में जगह जगह यूज़ करें, चाहे वो आपके सिंक हो, वॉश बेसिन हो या फिर कोई भी ड्रेनेज पाइप या कोई बाथरूम ऐसा जहाँ यूज़ नहीं हो रहा है और इस तरह का होल है वहाँ पे, तो आप इस तरह के नेफ्थलीन बॉल अगर वहाँ पे आप छोड़ देते हैं तो वो किसी भी तरह के कीड़े मकोड़ों को अंदर आने से प्रिवेंट करेगा। तो ये आप ट्राई कर सकते हैं। बरसात के सीज़न में एक और कॉमन प्रॉब्लम है ग्रॉसरी का ख़राब हो जाना, जैसे सूजी, दलिया, बेसन, ये सारी चीज़ों में कीड़ा लग जाता है। तो उसके लिए हम उन्हें रोस्ट करके रखते हैं। तो सूजी मैं स्पेशली रोस्ट करके रखती हूँ, पर यहाँ पे आपको बहुत ही ईजीएस्ट वे दिखा रही हूँ जिसमें आपको सूजी को रोस्ट करने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बेकिंग ट्रे में सूजी को फैला देना है और अब यहाँ पर मिनिमम टेम्परेचर 160 आप रख सकते हैं और 10 से 20 मिनट के लिए आप इसको इस तरह से लगा दें। आपको लगता है बीच में हिलाने की ज़रूरत है तो आप इस तरह से इसको उलट पुलट कर सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती है। और यहाँ पर आप देखेंगे जो सूजी है उसका कलर बहुत ज़्यादा चेंज आपको नहीं करना है, जस्ट उसे ड्राई रोस्ट करना है। ट्वेंटी मिनट्स के लिए मैंने रखा था लो टेम्परेचर पर, तो आप उसको देख लें आपको किस तरह का चाहिए। इसके बाद इस सूजी को आप ठंडा होने दें, उसके बाद ही इसको एयर टाइट बॉक्स में पैक करें। यहाँ पर मैं उपमा बना रही थी और इस तरह की जो ड्राई सूजी हमारी होती है इससे हमारा टाइम काफ़ी बचता है, क्योंकि वेजिटेबल्स के साथ हमें सूजी को भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी वो भुनी हुई है। रोस्टेड सूजी के होने से इसको बनने में टाइम भी बहुत कम लगता है। जस्ट आपको वेजिटेबल के साथ सूजी मिलानी है और उसके बाद इसमें बॉइलिंग वाटर डाल दें और आपका उपमा विद इन मिनट रेडी हो जाता है। तो इस तरह से दो फ़ायदे होते हैं, एक तो सूजी ख़राब होने से बच जाती है, आप उसको लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं। साथ ही जब भी आपको हलवा या उपमा या कोई और रेसिपी से बनानी है तो आपको घंटों उसको रोस्ट करने में अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपका टाइम भी बचेगा और चीज़ भी ख़राब होने से बच जाएगी। तो ट्राई ज़रूर करें। अक्सर हमने देखा है जब हम काला नमक रखते हैं किसी स्प्रिंकलर में तो उसका जो लिड होता है ना वो बहुत बुरी तरह पानी पानी सा छोड़ने लगता है, क्योंकि नमक की टेंडेंसी होती है एब्जॉर्ब करेगा वो मॉइस्चर को बहुत ज़्यादा, तो उस वजह से सारा ख़राब हो जाता है। तो मैंने अभी जस्ट ये वॉश किया था और इसको मैं रीफ़िल कर रही थी, तो रीफ़िल करते टाइम मैं जो करती हूँ वो आप भी कर सकते हैं। इसमें जस्ट थोड़े से चावल के दाने आप इस तरह से डाल दें हर लेयर में। जैसे मैंने एक पैकेट डाला, उसके बाद इसमें चावल के दाने, फिर एक और पैकेट इसमें डालकर इसको पैक किया है। ऊपर से भी चाहे तो आप चावल के दाने डाल सकते हैं, क्योंकि ये एक स्प्रिंकलर है तो इसमें चावल के दाने आपके किसी भी चीज़ में नहीं जाने वाले हैं, बल्कि वो जो नमक में मॉइस्चर आएगा उसको चावल एब्जॉर्ब करेगा और इस स्प्रिंकलर को पानी पानी होने से बचाएगा। साथ ही जो फ्लो है सॉल्ट का वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इस तरह से ये देखिए इसमें मैंने डाल दिया है। इस तरह से ये जो सॉल्ट है वो फ्री फ्लोइंग रहेगा, बिल्कुल भी चिपका चिपका नहीं रहेगा। तो इस तरह से जो भी स्प्रिंकलर है आपका नॉर्मल सॉल्ट भी है तो उसमें भी आप इस तरह से चावल डालकर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक बोनस टिप दूंगी, जब हम इस तरह से शेक करके कोई चीज़ निकाल रहे होते हैं किसी भी स्प्रिंकलर से, चाहे वो सॉल्ट हो या पेपर, तो आप देखेंगे कि बीच में वो कई बार फंसने लग जाता है। तो उसके लिए आप उसको अप डाउन अप डाउन करके जब करेंगे ना तो आपको ये ब्लॉकेज वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। MONSOON सीज़न में टाइम टू टाइम अपने मसाला डिब्बा को आप अच्छे से क्लीन करते रहें ताकि वो ख़राब नहीं हो, क्योंकि अगर ज़रा सा भी मॉइस्चर आपके मसाला डिब्बा में रहेगा तो मसाले बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे सबसे पहले तो नीचे आप एक लेयर कपड़े की बिछा सकते हैं, कोई पेपर बिछा सकते हैं और उसके ऊपर थोड़े से दाने चावल के आप डाल दें तो ये मॉइस्चर को आने नहीं देता है। और साथ ही जो आपने पेपर नीचे बिछाया है वो स्पिल को प्रिवेंट करता है और आपको बार-बार वॉश नहीं करना पड़ता। उसके बाद जो मसाले आप यूज़ करते हैं उनको आप कम कम फिल करें, जितनी आपके रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से फिल करें। साथ ही एक दो जो कटोरियाँ हैं उसमें उन्हें आप खाली भी छोड़ सकते हैं और उसमें आप रख सकते हैं सिलिका जेल, जिससे कि वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है। साथ ही यहाँ पर मैं तेज़ पत्ता और रेड चिली भी कट करके रख देती हूँ, क्योंकि ये तड़के में भी यूज़ होती है और ये यहाँ पर कीड़े मकोड़ों को पनपने से भी रोकती है।
तो इस तरह से छोटी छोटी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो मसाला डिब्बा में जो आपने मसाले रखे हैं वो आपके जल्दी ख़राब नहीं होंगे। अगर आपके बच्चों की भी यूनिफॉर्म वाइट है तो आप इस बात से रिलेट करेंगे कि बच्चे हर दिन एक नए दाग के साथ घर लौटते हैं और हर बार दाग को हटाना पॉसिबल नहीं होता है। कई बार हमारे पास टाइम नहीं होता है या उस दिन हम वॉश नहीं कर सकते और बारिश हो रही तो वैसे भी हम वॉश नहीं कर सकते। तो उसके लिए आप हमेशा कपड़े के जो दाग हैं उसको कभी भी गीला नहीं कीजिएगा। ड्राई दाग के ऊपर जो भी आप सोल्यूशन यूज़ करते हैं, चाहे आप वेनिस करते हैं, चाहे रिन का ये वाइटनर यूज़ करते हैं, उसको आप डायरेक्टली उस पर अप्लाई करें या कोई प्री वॉश भी यू अगर आप यूज़ करते हैं तो उसको ड्राई कपड़े के ऊपर इस तरह से अप्लाई करके छोड़ दें। अब आप इसको इस टाइम वॉश करें, चाहे इसको छोड़कर वॉश करें, ये आपकी मर्ज़ी है, बट जब भी आप इसको वॉश करेंगे दाग बहुत अच्छे से निकल जाते हैं। यहाँ पर ये बहुत अजीब से ग्रीस के और मिट्टी के दाग मेरा बेटा लगा के आया है तो उसको थोड़ा सा रब करना पड़ा, अदरवाइज़ आप ऐसे लगा के भी छोड़ेंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर जब मैं क्लीनिंग के लिए इसको डालती हूँ तो उस टाइम पर डिटर्जेंट के साथ थोड़ा सा वेनिस भी डाल देती हूँ, क्योंकि और भी कपड़ों में कुछ कुछ मिट्टी के दाग होते हैं तो वो सारे क्लीन हो जाते हैं। इस तरह से जो भी आप साइकिल चलाते हैं उस तरह से आप चला सकते हैं। और जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि एक्स्ट्रा रिंस करने के लिए आप एक्स्ट्रा स्पिन साइकिल भी ऑप्ट कर सकते हैं, तो कपड़े आपके ड्राई निकलेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको आयरन कर दिया है पैंट को। उसके बाद मुझे यहाँ ध्यान आया कि मुझे आपको दिखाना भी है, तो इसमें कितनी सारी लाइंस थी इस तरह की ग्रीस की, वो सारी निकल चुकी हैं और मैंने इसको बहुत ज़्यादा नहीं रगड़ा, जो आपके सामने था वही। और यहाँ पर जो ये येलो दाग है ना, ये मिट्टी के रहते हैं। अगर धूप होती तो ये धूप में उड़ जाते हैं, बट धूप नहीं थी तो इस वजह से हल्के से हैं, बट ये धीरे धीरे लाइट हो जाते हैं। बट अदरवाइज़ और कोई भी दाग इसके ऊपर नहीं है, सारा क्लीन हो चुका है। इसके साथ ही एक और प्रॉब्लम आती है कि हमारे कपड़ों से बहुत स्मेल आती है, तो उसके लिए मैंने आपको बताया था किस तरह से आप कंफर्ट का यूज़ रेगुलर बेसिस पे कर सकते हैं, बट कुछ लोग उसका यूज़ नहीं करना चाहते या आपके पास नहीं है, तो उस केस में आप बेकिंग सोडा और कोई भी एसेंशियल ऑयल, जो भी फ्रेगरेंस आप पसंद करते हैं वो आप साइकिल में यूज़ कर लें। तो उसके बाद जब आप देखेंगे ना कपड़े आपके धुल के आएंगे तो उनमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और आपको अपने कपड़े बिल्कुल महकते हुए नज़र आएंगे। तो ये भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बारिश के मौसम में कभी-कभी ऐसा दिन आता है जिस दिन थोड़े से बादल छटते हैं और हमें धूप दिखाई देती है, तो उस धूप का सबसे अच्छा यूज़ आप कर सकते हैं। अपनी सारी चीज़ों को बाहर ड्राई करने रखें, स्पेशली डस्टबिन को। डस्टबिन को आप उस दिन ज़रूर वॉश करें, उसको ड्राई करें और ड्राई होने के बाद जब आप उसको दोबारा यूज़ करने जा रहे हैं तो उससे पहले आप क्या करें, पेपर के अंदर बेकिंग सोडा को थोड़ा सा डालकर छिड़क दें और उसके बाद नीचे बिछाएं पेपर और पेपर के ऊपर फिर आप अपना गार्बेज बैग लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, जो भी स्पिल वगैरह अगर थोड़ा बहुत होता भी है नीचे तो वो स्मेल क्रिएट नहीं करेगा। साथ ही हमने बेकिंग सोडा डाला है तो वो किसी भी ओडर को न्यूट्रलाइज़ करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। तो ये टिप भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं।
जिस तरह से आजकल बारिश हो रही है, बच्चों के स्कूल से आने का टाइम होता है और बारिश शुरू हो जाती है तो बच्चे हमें रेन कोट और इस तरह से कलरफुल अम्ब्रेला में नज़र आते हैं। और ये जो रेन कोट भीग कर आते हैं, इनको सुखाना भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है। तो सबसे पहले जैसे ही बच्चे आते हैं, इसको अच्छे से झाड़ लें और अच्छे से फैला दें। चाहे उस दिन बारिश भी हो रही हो, आप शेड में फैला सकते हैं, पानी निकल जाएगा तो ये खुद ब खुद ड्राई हो जाएगा। इनके शाम में अगर थोड़ी बहुत धूप आती है तो इसको धूप में डाल दें तो ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा और नेक्स्ट डे यूज़ करने के लिए आपके पास रेनकोट होगा। तो छोटी छोटी चीज़ों का आप ध्यान रखें। बच्चे अगर शूज़ गीले करके लेके आते हैं तो सबसे पहले तो उन्हें हल्का सा आप ड्राई कर लें, झाड़ लें। उसके बाद न्यूज़पेपर लेके उसका इस तरह से रोल बना लें और उसे अंदर इस तरह से फिल कर दें शूज़ के। तो ये अच्छे से शूज़ को ड्राई होने में हेल्प करेगा, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करके। तो इस तरह से आप ट्राई कर सकते हैं। जैसे बारिश हम लोगों को बहुत पसंद होती है, पौधों के लिए भी उतनी ही अच्छी होती है क्योंकि सारे पौधे ही हरे भरे हो जाते हैं। बट बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ की एक्सेस होना वो ना हमारे लिए अच्छी है ना पौधों के लिए। तो अगर आपके पौधों में इस तरह से पानी भर जा रहा है तो उसे आप ऐसे ही नहीं छोड़ें। बहुत ज़्यादा पानी पौधों के लिए भी अच्छा नहीं होता है, इससे बहुत सारे पौधे हमारे गल कर ख़राब हो जाते हैं। तो आपने जो इतनी मेहनत से पौधे पाले हैं उनको ख़राब नहीं होने दें, बल्कि उनको टाइम टू टाइम चेक करें। और ये जो बारिश का पानी है इसको आप ऐसे ही नहीं फेंक दें, ये पानी बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है पौधों के लिए। तो जिस पौधे में पानी भरा हुआ है उसको खाली करके दूसरे बर्तन में निकाल दें। और आपके कुछ जो इंडोर प्लांट हैं या ऐसी जगह पे पौधे आपने रखे हुए हैं जहाँ पर बारिश कम आती है, वहाँ पर जो पौधे रखे हुए हैं उनमें आप इस पानी का यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से बारिश का पानी भी वेस्ट नहीं होगा और हमारे एग्जिस्टिंग पौधे भी ख़राब नहीं होंगे। तो पौधों को भी टाइम टू टाइम इस तरह से आप चेक करते रहें। इंडोर भी अगर आप कुछ प्लांट रखते हैं तो उनको भी इस टाइम पे ज़रूर आउटडोर रखें ताकि वो भी थोड़े से रिफ़्रेश हो पाएँ। और जब उन्हें आप इंडोर लेकर आएँ तो जिस प्लांटर में आप रखते हैं, अगर आप इस तरह की can basket use करते हैं तो नीचे से ज़रूर इस तरह की ड्रिप ट्रे ज़रूर रखें ताकि कुछ भी पानी ड्रिप हो तो वो उसमें इकट्ठा हो जाए और आपका प्लांटर ख़राब नहीं हो। बारिश के सीज़न में बार बार बच्चे बीमार ना पड़ें तो उसके लिए आप एक चीज़ को रेगुलर बेसिस पे फॉलो कर सकते हैं, वो है गोल्डन मिल्क, जिसको आप इस तरह से रेडी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दूध बॉईल करने रखा है, थोड़ी सी काली मिर्च या फिर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है तो उसको भी आप कूट कर इसमें डाल दें और उसके बाद डालें एक चम्मच हल्दी। यहाँ पे मैंने ऑर्गेनिक हल्दी ली है, इसमें एक बॉईल आने दें और उसके बाद आप इस दूध को पूरी फैमिली को सोने से पहले सर्व करें। इस तरह से अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस में रखते हैं पूरी बरसात में ये, तो आपको बिल्कुल भी कोल्ड एंड कफ से परेशानी नहीं होगी। इसमें आप ड्राई फ्रूट भी पीस कर डाल सकते हैं, रोज़ पेटल डाल सकते हैं, तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं।
अगर आप भी चाय और कॉफ़ी पीने के शौकीन हैं और कॉफ़ी आपके घर में अक्सर बन रही है बरसात में और आपके पास इस तरह का फ्रॉदर नहीं है तो उसके लिए यहाँ पर ये टिप आपको काम आ सकती है। यहाँ पर सबसे पहले हम जब कॉफ़ी बनाएं तो कॉफ़ी को लें और उसमें थोड़ा सा पानी में उसको इस तरह से सोक करके रख दें। कॉफ़ी को इस तरह से ब्रू करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे कॉफ़ी का टेस्ट दुगना हो जाता है। हम लोग क्या करते हैं, जल्दी से उसमें दूध मिलाया और उसको फ्रॉथ किया और कॉफ़ी बना ली। कॉफ़ी तो बन जाती है बट जो कॉफ़ी का एसेंस होता है ना वो प्रॉपर आ नहीं पाता है। तो इस तरह से उसको थोड़ी देर ब्रू होने दें। जब ये अच्छे से ब्रू हो जाए उसके बाद आप एक इस तरह की छलनी ले सकते हैं अगर आपके पास फ्रॉदर नहीं है, और उससे इसको इस तरह से फेंटेंगे। अगर आप मीठा लेते हैं अपनी कॉफ़ी में तो आप इस टाइम पे इनमें शुगर भी ऐड कर सकते हैं और फिर इसको विस्क करना शुरू करेंगे। अब विस्कर से जब करते हैं ना तो हाथ में बहुत दर्द होता है, बट इस तरह से जब छलनी से करेंगे तो ये बहुत ही कन्वीनियंट रहता है। आप थोड़ा सा चौड़ा बर्तन लें और इस तरह से विस्क करेंगे तो ये देखिए फ्रॉद रेडी हो गया है। अब इससे आप अपनी कॉफ़ी ईजिली बना सकते हैं। मैं यहाँ पर एक कॉफ़ी विदाउट शुगर बना रही थी तो मैंने थोड़ा सा फ्रॉद निकाल दिया है और उसके बाद इसमें ऐड किया है शुगर। और अब इसके बाद जब हम इसे फ्रॉद करेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे से फ्रॉद होता है शुगर के साथ में, और कलर भी देखिए बहुत लाइट हो गया है। तो जितना मर्जी आप इसको फ्रॉद करें उतना अच्छा ही हो जाता है। तो इस तरह से काफ़ी सिंपल मेथड है। आपको बल्क में अगर कॉफ़ी बनानी है ना सबके लिए तो आप ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं। बस इसके बाद आप बहुत ही ईजिली अपनी कॉफ़ी इंजॉय कर सकते हैं बहुत ही कम मेहनत में। तो इस टिप को भी ज़रूर आप ट्राई कर सकते हैं और अगर आपको अच्छी लगे, पसंद आए, हेल्पफुल रहे आपके लिए तो मेरे साथ कमेंट में शेयर ज़रूर। लास्ट वीक से तो लगातार तीन चार दिन से बारिश बंद ही नहीं हुई है हमारे यहाँ। आप देख सकते हैं कैसा क्लाउडी वेदर है और ऐसे वेदर में बच्चे भी स्कूल जा रहे हैं, सारे काम हो रहे हैं और कपड़े भी धुल रहे हैं, बट कपड़े सूखने का नाम नहीं ले रहे। तो मैं यहाँ पर एक जुगाड़ कर रही हूँ जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप कोई भी डोरी ले लें और उसके दोनों साइड में इस तरह से नोट बना लें और उसके अंदर लगा लें एस हुक। तो आपको दो चीज़ें चाहिए, डोरी और एस हुक। ये कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, टेम्प्रेरी है और उसको आप निकाल भी सकते हैं। तो इसको आप रूम में कहीं भी दो जगह ले लीजिए जहाँ पर आप इनको अटैच कर सकें और फिर बस आपकी ये डोरी रेडी हो गई है। आप इसको जब आपको कपड़े डालने हैं आप डालें और जब मर्जी हो आप निकाल भी सकते हैं। तो इसके ऊपर जैसे मैंने यहाँ पर ये हुक्स में अटैच किया तो उसके ऊपर भारी कपड़े नहीं आते, बट हल्के हल्के कपड़े आराम से आ गए थे। तो आजकल तीन चार दिन से मेरे कपड़े इसी तरह से सूख रहे हैं। फ़ैन को मैं तेज़ चला देती हूँ और तीन चार घंटे में कपड़े सूख कर रेडी हो जाते हैं, कोई स्मेल भी नहीं है। और इस जुगाड़ को आप बालकनी में अगर आपकी बारिश नहीं आती है तो ऊपर की तरफ भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल सा जुगाड़ है, आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। मेरी तो ये जुगाड़ काफ़ी हेल्प कर रहा है, इसीलिए मैंने आपके साथ भी शेयर किया है। एज अ होम मेकर जो भी प्रॉब्लम मुझे आती हैं, उनके जो भी सोल्यूशन मुझे मिलते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों की हेल्प हो।
इस तरह से आप भी अपने घर में कुछ ना कुछ नया तो ट्राई करते ही रहते होंगे। अगर आपके पास भी कोई ऐसे सोल्यूशन है MONSOON सीज़न के लिए तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। मैं आपके साथ एक और पार्ट भी शेयर करूंगी जल्द ही। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया है वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपना सपोर्ट बना के रखें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.